Welcome back my dear learners. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Demonetization की, उसके कुछ features की और उसके कुछ limitations की। Demonetization आप सबको याद है दो हज़ार सोलह में इंडिया में Demonetization हुआ था, जहां पर इंडियन गवर्नमेंट ने कुछ करेंसीज को बंद कर दिया था। तो आज हम इसका थ्योरी पार्ट जानेंगे कि आखिर ये Demonetization होता क्या है और इसके क्या क्या features हैं। Demonetization is the process by which a government withdraws the legal tender status of a current currency unit, making it no longer valid for transactions. कोई भी गवर्नमेंट क्या करती है कि जो भी करेंसी यूनिट है उसके कंट्री में जो भी करेंसी यूनिट चल रही है, जो वैलिड है, उसको उसका जो लीगल टेंडर होता है उसको विड्रॉ कर देती है, यानी वापस ले लेती है, जिस कारण उस पैसे से आप आगे कोई भी किसी भी तरह का ट्रांजैक्शंस नहीं कर सकते हैं। It is often part of broader economic reforms aimed at addressing various economic issues like black money, counterfeit currency और inflation. ये Demonetization बेसिकली जिस रीज़न से किया जाता है उसमें इसका मेजर एम यही होता है कि जो भी मार्केट में ब्लैक मनी है या फिर काउंटरफीट करेंसीज हैं, जिन करेंसीज को सही तरीके से यूज़ नहीं किया जा रहा है, जमा किया जा रहा है, या फिर जो प्राइसेस हाई हो रही हैं, राइज हो रही हैं, महंगाई बढ़ रही है, उसको कम करने के लिए, इन सारी चीज़ों को रिड्यूस करने के लिए जनरली कोई गवर्नमेंट Demonetization अपने कंट्री में लाती है। इसके क्या क्या features हैं? A specific demonetization currency is withdrawn from circulation. People are required to exchange the old currencies for new. लोग जब भी कोई करेंसी का विड्रॉल होता है, यानी कि कोई करेंसी जब गवर्नमेंट उसे वापस ले लेती है, तो उसमें क्या करना होता है कि जो भी ओल्ड करेंसी होती है उसको नए नोट से एक्सचेंज करना पड़ता है। मीन्स आपके पास जो भी ओल्ड नोट्स हैं उसे आप वापस करके जो नए नोट मार्केट में आए हैं उसे लीजिए। Economic reset, it is intended to reset certain economic activities such as curbing black money. अभी जो मैंने आपको बताया कि जो भी ब्लैक मनी है मार्केट में या फिर काउंटरफीट करेंसीज हैं, उन सबको रोकने के लिए, उन सबसे टैकल करने के लिए जनरली Demonetization किया जाता है। साथ ही साथ Demonetization के कारण चूँकि ये करेंसीज पे करेंसीज को विड्रॉ किया जाता है, जो कैश मनी होता है, जिस कारण डिजिटल ट्रांजैक्शंस को सपोर्ट मिलता है और वो मार्केट में प्रमोट होता है, लोग डिजिटल ट्रांजैक्शंस की ओर बढ़ते हैं। अगर आपको याद होगा तो इंडिया में Demonetization के से पहले बहुत रेयरली लोग इंटरनेट का यूज़ करते थे फॉर पेमेंट्स। इंटरनेट कहने का मतलब है मेरे यूपीआई, यूपीआई का बहुत कम यूज़ करते थे फॉर पेमेंट्स। लेकिन जैसे ही Demonetization हुआ और जब करेंसी विड्रॉ की गई इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, तो लोग यूपीआई पे शिफ्ट हो गए। और अभी आप देखेंगे कि अगर एक छोटा सा भी कोई शॉपकीपर है, इवन अगर कोई एक ठेले वाला भी है, तो वो भी अपने ठेले पे या फिर अपने शॉप पे फ़ोन पे या फिर गूगल पे, जो भी अदर यूपीआईज हैं आज के समय में, उन सबका कुछ ना कुछ वो उसके थ्रू ट्रांजैक्शन को एक्सेप्ट करता है, पेमेंट को एक्सेप्ट करता है।
Short term liquidity crisis, demonetization से शॉर्ट टर्म लिक्विड कैश की क्राइसिस हो सकती है, यानी कुछ समय के लिए कैश मार्केट से ख़त्म हो सकता है। जैसे कि इंडिया में हुआ था, जब Demonetization आया तो लोग बैंक की लाइंस में लगे रहे, घंटों लगे रहे कैश लेने के लिए, ठीक है, जिसके कारण क्या हुआ था कि कई अप, अप, लोगों को अपना काफ़ी टाइम उसमें देना पड़ रहा था बैंक से कैश विड्रॉ करने के लिए। तो ये शॉर्ट टर्म के लिए ही क्राइसिस होता है, कुछ समय के बाद वो क्राइसिस वापस से ख़त्म हो जाता है, जैसे अभी के समय में वो नॉर्मल हो गया है। डिजिटल पुश, Demonetization होने से लोग डिजिटल पेमेंट्स की ओर आगे बढ़ते हैं। टारगेटिंग ब्लैक मनी, अगेन जो भी ब्लैक मनी है मार्केट में, वैसे पैसे जिन पर गवर्नमेंट टैक्स नहीं ले पा रही है, जो गवर्नमेंट की नज़र से छुपाया जा रहा है, उन सबको फ्लश आउट किया जाता है मार्केट से, उनको हटाया जाता है। जैसे कैसे हटेगा, जैसे मान लो गवर्नमेंट विड्रॉ कर ली, गवर्नमेंट का ये अनाउंसमेंट हो गया कि अब ये जो करेंसीज हैं ये नहीं चलेंगी और अगर आपके पास ये करेंसी है तो ये आप बैंक को वापस लौटा दें। तो अगर आपने मान लो वो करेंसी स्टोर करके रखा है तो आप बैंक में वापस लौटाने जाओगे, एक लिमिटेड अमाउंट तक बैंक आपसे क्वेश्चन नहीं करेगा क्योंकि लोग कुछ सेविंग्स रखते हैं, कैश सेविंग्स। लेकिन अगर आप एक्स्ट्रा अमाउंट लौटाने जा रहे हो और आप उस हिसाब से टैक्स नहीं पे कर रहे हो और आप कह रहे हो कि मेरे पास इतना पैसा है और मुझे इसे एक्सचेंज करना है नई करेंसीज के साथ, तो बैंक तो आपसे क्वेश्चन करेगी कि जब आपकी इतनी इनकम नहीं है और जब आप इतना टैक्स पे नहीं करते हो तो आपके पास इतना पैसा आया कहाँ से। सो, इस तरह से बैंक जो है जो ब्लैक मनी होता है उसको सामने लाती है और फ्लश आउट करती है मार्केट से। फिर increase pressure on individual and business to declare their assets and file tax properly. Black जब Demonetization होगा तो लोगों के पास जो भी असेट्स होंगे, उनके जो भी कैश बैलेंस होंगे, उन सबको गवर्नमेंट को बताना पड़ेगा और जब वो बताएंगे, सही सही अमाउंट बताएंगे, तो उन्हें सही सही अमाउंट में टैक्स भी पे करना पड़ेगा। कुछ limitations इसके, शॉर्ट टर्म इकोनॉमिक डिस्ट्रप्शन, अभी बताया कि जो कैश होता है वो मार्केट से कुछ समय के लिए क्या होता है, उसकी शॉर्टेज हो जाती है, वो खत्म हो जाता है, जिसके कारण थोड़ी देर के लिए या थोड़ी समय के थोड़े समय के लिए जो इकोनॉमिक है वो डिसरप्ट हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। कॉमन पीपल को इनकन्वीनियंस होता है, जैसे जब इंडिया में Demonetization हुआ तो जो कॉमन पीपल थे उनको प्रॉब्लम हुआ, कई घंटों तक बैंक की लाइन्स में खड़े रहना पड़ा। इनफॉर्मल सेक्टर, वैसे सेक्टर जो फॉर्मली नहीं ऑर्गेनाइज हैं, ठीक है, जो इनफॉर्मल में काउंट होते हैं, वहाँ इम्पैक्ट पड़ता है क्योंकि वहाँ ज़्यादातर काम कैश से होता है, ऑनलाइन कम ट्रांजैक्शंस होते हैं, जिस कारण वहाँ ये चीज़ें इफेक्ट करती हैं। ब्लैक मनी पे भी लिमिटेड अमाउंट होता है क्योंकि Demonetization से आपने देखा कि ज़्यादा बहुत ज़्यादा ब्लैक मनी पे ब्लैक मनी को हम नहीं रिकवर कर पाए after demonetization in India. Cost of implementing, अब Demonetization ला रहे हैं आप, नई करेंसीज को छपवा रहे हैं तो आर बी आई का भी कॉस्ट बढ़ता है, गवर्नमेंट को खर्च भी करना पड़ता है नए नोट्स छपवाने में। और धीरे धीरे डिजिटल इकोनॉमी की ओर हम शिफ्ट करते हैं। ये इसका लिमिटेशन और ये फीचर्स दोनों में काउंट हो जाएगा कि हम डिजिटल इकोनॉमी की तरफ शिफ्ट तो कर रहे हैं, लेकिन चूंकि डिजिटल इकोनॉमी जो है वो सबके बस की बात नहीं है, क्योंकि सब कोई टेक्नोलॉजी को ईजिली हैंडल नहीं कर सकता, तो धीरे धीरे हम इसकी ओर शिफ्ट करते हैं, फास्टली शिफ्ट नहीं करते हैं। तो ये था Demonetization के बारे में। I hope the things are clear to you all. अगर कोई और टॉपिक जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो make sure mention in the comment section. और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like, share and subscribe. Thank you.